हमारी सभी वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। हम इसमें इस्तेमाल होने वाली किसी भी दवाई या फर्टिलाइजर को इस्तेमाल करने की सलाह या राय नहीं देते और हमारे वीडियो में दी गई सभी जानकारी हमारे पास साल के अनुभव की सहायता से दी गई है। हो सकता है कुछ लोग इससे सहमत ना हो। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो आज जो है मैं आपको दिखाऊंगा कि आप जो है अनार में नर कलियाँ और मादी कलियों को किस तरीके से पहचान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नर कलियाँ और मादी कलियों के बारे में बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। उस दिन हमने जो है बायो पेस्टिसाइड का स्प्रे लिया था, तो हमने वो क्यों लिया था कि थ्रिप्स जो है कलियों की या पेड़ों के पत्तों की नसें काटता है और उसके बाद क्या करता है कि उसमें के जो रस होता है उसे चूसता है। तो उससे क्या हो जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके के जो दाग है वो हमारे फूलों पर पड़ते हैं और अब ये जो दाग है तो ये फूलों पर जो बने हुए हैं <clears throat> तो क्या होगा कि जैसे यहाँ पर फल सेटिंग होगा, फल धीरे धीरे बड़ा होगा, तो उस तरीके से क्या होगा ये दाग जो है वो बढ़ता जाएगा और इसका इसका बाकी कुछ नुकसान नहीं होता, फल अंदर से कुछ ख़राब वगैरह नहीं होता। पर क्या होता है जैसे जैसे फल बढ़ता रहता है और जब हम हार्वेस्टिंग करते हैं तब वो दिखने में थोड़ा अजीब दिखता है, उसमें ज़्यादा शाइन नहीं होती, कुछ ज़्यादा ज़्यादा चमकीला जो है वो फल नहीं दिखाई देता। तो उसकी वजह से क्या होता है कि मार्केट में रेट थोड़ा कम जाता है उसका। तो इस तरीके से जो है थ्रिप्स आपका नुकसान कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है बायोपेस्टिसाइड का हमने उस दिन स्प्रे लिया था और यही ख्याल रखना होता है सेटिंग तक हमें कि जैसे थ्रिप्स वगैरह जैसे कीटक है तो वो हमें ज़्यादा परेशान ना करें। तो अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो आप नर और मादा कलियों को जो है पहचान सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो कली है वो मादा कली है। तो ये जो है नर कलियों के कंपैरिजन में थोड़ी ज़्यादा लंबी होती है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और और आप ये देख सकते हैं, तो ये जो कली है जो मैं आपको अब दिखा रहा हूँ ये नर कली है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो है साइज़ में थोड़ी, ये साइज़ में इतनी ज़्यादा लंबी नहीं है। और ये देख सकते हैं आप, यहीं पर देख सकते हैं कि ये जो है नर कली है, ये इतनी ज़्यादा लंबी नहीं है और उसी के साइड में जो है मादा कली है, तो ये थोड़ी लंबी होती है नर कलियों के मुकाबले में। और जैसे कि आप यहाँ पर और देख सकते हैं मादा कलियों में क्या होता है, कुछ कमर टाइप का जो है वो यहाँ पर बना होता है, मतलब यहाँ पर फल की जो है वो गांठ है अभी, और ये कुछ कमर की तरह आपको दिखाई दे रहा होगा। और सामने से जो है ये वाला हिस्सा है, तो वैसे इसमें दिखाई नहीं देता आपको ज़्यादा, ये जो है कुछ फ्लैट सा होता है और उसके बाद ये वाला हिस्सा है यहाँ पर। तो यही तरीका होता है नर कलियाँ और मादी कलियाँ पहचानने का। नर कलियों का कुछ फ़ायदा नहीं होता उसमें, बस पाउडर आता है, उससे जो है हमें फल नहीं प्राप्त होते। इसमें तो ज़्यादा पाउडर भी नहीं है अभी, और आप इसमें देख सकते हैं पाउडर।
ये देख सकते हैं कितना सारा पाउडर जो है यहाँ पर है। जितना पाउडर आपके फूलों में रहेगा, कलियाँ ड्रॉपिंग होने का चांसेस उतना ही कम रहेगा। तो कुछ इसी तरीके से पहचान सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।